नमस्कार मैं हूँ फरहान और SPN9 के इस खास काडिकरम में आप सभी का स्वागत है भारत बचाओ रैली भारत बचाओ आंदोलन भी कह सकते हैं अभी एक आंदोलन का रूप लेता जा रहा है इस दौरान कांग्रेस ने बड़ा फैसला किया और ने कहा है कि 28 दिसंबर जिस दिन कांग्रेस का इस थापना दिवस होगा पूरे भारत में हर राज की राज़धानी से एक रैली निकाली जाएगी भारत बचाओ रैली का नेत्रत तो किया जा रहा है कि 28संबर को पूरे भारत में ही जोर-सोर से इसको मनाया जाएगा और रैली निकाली जाएगी और सरकार कि नीतियों का विरोत किया जाएगा जिसने आसाम की जंता को पिरितारित कर रखा है दूभर कर रखा है आसाम की चंगारी बंगाल तक पहुँच गई और पूरे हिंदोस्तान को सुलगा रखा है केवल सत्ता मातर के लिए केवल सत्ता में काबिज रहने के लिए केसी वेडू गुपालन है कॉंग्रेस के महा सचिव हैं उन्होंने कहा है कि जिस तरह भारत बचाओ रैली की सफलता ह होई है दिली में सफलता के बाद सफल हुई है रैली यह सफल नहीं हुए है तो हमें नहीं पता यह कैसी वेडू गुपालन कह रहे हैं और रैली की सफलता किसे मानते हैं मुझे यह समझ में नहीं आ रहा है क्या रैली का पूरा हो जाना सुबह से साम तक कोई विरोधना हो उसको बीचे बंद ना करवाया जाना यदि यह सफलता है तो अभी रैली आपकी सफल नहीं हुई है रैली आपकी तब सफल होगी जब आसाम की जंता को न्याय मिल जाएगा जब NRC और नागरिकता संसुधर्म विद्यक जैसे कानून से निजात पा जाएगी जंता जिसके वि पुलिस उनको पीट रही है और पुलिस खुद हिंसाएं कर रही है और हिंसा करने वाले कथित व्यक्ति जो की वह च्छात नहीं बताया जा रहा है उनकी कथित लोगों के नाम भी सामने आ रहे हैं उन पर कब तक करवाई होगी यह भी देखने वाली बात है तो इस दरहां क पॉसल सा अबी बना रही है लेकिन इरही कितनी सफ़ल होगी यह देखने ओली बाता होगी अभी और पार्टीयां नहीं उत्रियां समाजवादी पार्टी के बीशीर सने जमीन नहीं पर नहीं उत्रहे हैं जिसए समय आ कॉंग्रेस के सभी शीर नेता धिल्ली कर राम दीला म में हो या ना हो वोने वहां मौजूद होकर इस नीती का विरोध करना चाहिए था वह नीती फिर सामने आ गई जिसरा अमर्जनस्टी के दौरान सारा विपक्षेक हो गया था कांग्रेस के खिलाब फिर से सबको एक होना चाहिए लेकर वहां भी कोई नहीं उतरा केवल मौखिक तोर पर विरोध हो रहा है इस बात का जमीन पर उतरने की अभी आश्रक्ता महसूस नहीं हुई है और पार्टियों को और दलों को पपूयादों ने कोशिश करी देखिए हिरासत में ले लिए गए तो अभी और कितने पर एक पक्षए करें और भरतियनता पार्टियों कि समने आ रही है तो लाइक करेंजाल ज्यादा करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूने तब तक जाज़त चाहूंगा नमस्कार